जी हाँ दोस्तों आपने बिल्कुली सही देखा थमनेल में आज हम बनाएंगे 240 रुपे की पैनकेक 10 रुपे में और वो भी सिर्फ और सिर्फ पांच मिनित में सो लेट्स बिगिन इंग्विडियन्स में हमने लिया है एक कप मैदा हाफ स्टी स्पून बेकिंग पावडर हाफ स्टी स्पून बेकिंग सोडा एक चुटकी नमक डाक चॉकलेट वाइट चॉकलेट एक बाउल दूध दूध दोसे तीन डॉप बनीला एसेंस पैनकेक के ऊपर चॉकलेट स्पीरिंग के लिए हमने जो डाक चॉकलेट और वाइट चॉकलेट लिए है उसको हम डबल बॉयलर मेथर से मेल्ट कर लेंगे एक पतीली में मैंने पानी बॉयल करने के लिए रख दिया था जो कि बहुत अच्छा बॉयल हो चुका है उसके उपर अब हम यह बॉल रख देंगे और हमारी दार्क चॉकलेट ने वो थोड़ी देर मैं मेल्ट हो जाएगी इस मेथर को बोलते है डबल बॉयलर मेथर आप ऑवन भी मेल्ट कर सकते हो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा यह देखिए यह धीरे धीरे हमारी जो यह दार्क चॉकलेट है यह मेल्ट होने लगी है दबल बॉइलर मैथर है ना उससे जो यह चॉकलेट मेल्ट होती है उसमें बहुत अच्छी शाइन आती है प्रोड़ खाइन आती है प्रोड़ प्रोड़ लाद समय एक लाद स्थे जसे हैं झाउन आती है प्रोड़ जचाए यह ज़ाए है यह रपक्षब़ भ्रोड़ है अच्छी तरीके से यह मेल्ट हो रही है यह देखे हमारी डार्क चोकलेट तो बहुत अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुकी है अब देख सकते हो बहुत ही अच्छी शाइन आ रही है तो इसी तरह मैं वाइट चोकलेट भी मेल्ट कर लेती हूँ यह देखे यह वाइट चोकलेट भी बहुत अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुकी है अब हम इसको एक कॉन में भर लेंगे अब ही डार्ड चॉकलेट को में भर लेंगे उसके लिए पहले लिया एक दास अब हम इसमे डाल देंगे मेल्टेर डार्ड चॉकलेट अब कर दोक्त षे में उन्माण स्थावज़ में और गला है, यदार है, तोड़ में भर्ड़़् में नहीं हमा जूक्त है, और जुबी अच्ताव, जलमना लिए पोड़िजरे झाल लॉच है, नहे जुब्टर्भान भेंगे रिद़ के अव़िग हैंगे वागई धोग्यों यह बन गया हमारा चॉकलेट कॉन ऐसे ही में वाइट चॉकलेट का कॉन बना दोनों चॉकलेट कॉन एक दम रेड़ी है अभी हम पेंड केक बना लेते हैं पेंड केक का बैटर रेड़ी करने के लिए सबसे पहले हम सारे ड्राइ इंग्रीजिएंट को मिक्स कर लेंगे जैसे क के पहले है यह मैदा हाफ टी स्पून बेकिंग सोड़ा हाफ टी स्पून बेकिंग पावडर पिंच ऑफ सोल्ट एंड वन एन हाफ टेबल स्पून शुगर अब इसको पहले मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें थोड़ा धोड़ा करके दूड डालेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें लंप सनाव आजाए तो इसमें हम डालेंगे दो तीन ड्रॉफ वैनिला असेंस अब हम डालेंगे वन टेबल स्पून मेल्टेड बटर एक बार मिक्स कर लेंगे अल्मोस्ट हमारा बैटर रेड़ी हो गया है ऐसी कंसिस्टन्सी चाहिए देखिए हमारा नांस्टिक पैंट गरम हो चुका है अब हम इसमें छोटे छोटे पैंटेक बना लेते हैं हुआ हाँ हुआ हुआ है यह बना सकते हो यह देखे इसमें बहुत अच्छा सा यह हो रहा है यह देखे हैं हमारी पैनकेक एक साइड से अल्रेडी पक चुकी है वह इसको फोल्ड कर लेंगे यह देखे हैं यह देखे हैं अजब पत्थ अच्छी पक लेंगे दूसरी साइट से भी हम थोड़ा साइस को पकने देंगे यह जो पैनकेक है ना यह हम मीडियम फ्लेम पी पकाएंगे क्योंकि हाई फ्लेम पकाएंगे तो जल जाएगी एक बार पलता के देख लेते हैं यह देखिए जो पैनकेक है वो बहुत अची तरीके से पक गई अब हम फ्लेम बंद करतेंगे पहले हम प्लेट में पैनकेक रख देंगे कितनी फ्लफी दिख रहे है ना पैनकेक अब हम उपर से थोड़ा पाउडर शुगर डालेंगे यह देखिए एकदम बढ़िया अभी हम डालेंगे हमने जो ब्राउनी के क्रम्स लिए ना वो हम इसके उपर डाल देंगे एकदम अच्छे से डालेंगे अभी हम यह जो डार्क चॉकलेट का कौन बनाया था उससे हम यह पैनकेक को पुरा कवर करेंगे एकदम अच्छे से हम उस पर चॉकलेट डालेंगे अभी हम इसके उपर वाइट चॉकलेट डालेंगे वाइट चॉकलेट से हम पूरी की पूरी पैनकेक कवर कर देंगे कितनी अच्छी दिख रहे हैं ना पैनकेक कच अगदम डेलिशियूस कितनी अच्छी मनी हैं ना पैनकेक अगदम 99 पैनकेक जेसी यह पैनकेक आप बास डाल टीजर्ट में भी ले सकते हो तो प्राय करेगा और मुझे नसक्ट जाता है इगा कि कैसी लगी रेसिपी और हां इस वीडियो को लाइक एंड शेर करना बिलकुल भी मत बुलिएगा कि अब कि अब कि अब